जी तो दोस्तों आपको वेलकम कहते हैं ifactner dot com video tutorials में। और इन वीडियो ट्यूटोरियल्स में हम English conversation सीख रहे हैं। आज का जो लेसन है उसमें हम Introduction एंड Greetings के बारे में बात करेंगे कि हम अपने आप को किसी के साथ English में किस तरह इंट्रोड्यूस कर सकते हैं और किस तरह हम Greetings कर सकते हैं। यह आज के हमारे लेसन का हिस्सा है। तो दोस्तों बेसिकली दो किस्म की सिचुएशंस होती हैं जब आप लोगों से मिलते हैं। एक जो सिचुएशन होती है वो होती है इनफॉर्मल, यानी कि आप किसी पार्टी में अपने किसी फ्रेंड से मिलते हैं, अपने किसी दोस्त से मिलते हैं, दोस्त के दोस्त से मिलते हैं, या आते जाते हुए इनफॉर्मल सिचुएशंस में, यानी कि फ्रेंडली सिचुएशन में आप जब किसी से मिलते हैं तो उसको हम इनफॉर्मल सिचुएशन कहते हैं। तो उसमें हम अपने आप को इंट्रोड्यूस कैसे कर सकते हैं और Greetings कैसे करते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। और इसके साथ जो दूसरी सिचुएशंस होती हैं जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट हैं वो हैं formal सिचुएशंस, यानी कि अगर आप किसी इंटरव्यू के लिए जाते हैं, आप किसी कॉन्फ्रेंस में जाते हैं, किसी formal पार्टी में जाते हैं, तो आप पहली दफ़ा किसी के साथ मिल रहे हों या अपने बॉस के साथ मिल रहे हों, कोलीग्स के साथ मिल रहे हों जिनके साथ आपके formal रिलेशनशिप्स हों, तो आप उनको कैसे ग्रीट कर सकते हैं और जिन लोगों के साथ आप पहली दफ़ा मिलेंगे उनके साथ आप किस तरह अपने आप को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इनफॉर्मल सिचुएशन के बारे में बात करते हैं कि हम अपने आप को इंट्रोड्यूस किस तरह कर सकते हैं इनफॉर्मल सिचुएशंस में। How to introduce yourself, ठीक है जी। और सबसे पहले हम Introduction इन informal सिचुएशन की बात करते हैं। Informal सिचुएशन में बहुत आसान होता है, आप किसी से भी मिलें तो आप कह सकते हैं हाय और हेलो। हाय I am, आगे आपका नाम जिससे आप पहली दफ़ा मिल रहे हैं, आ, तो आपने अपने आप को इंट्रोड्यूस करना है। आप कहेंगे हाय I am ifactner या हेलो my name is, blah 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 कोई भी जो आपका नाम है वो आप कह सकते हैं। जो formal सिचुएशन है उसमें अब हम देखते हैं कि हम अपने आप को इंट्रोड्यूस किस तरह करते हैं। How to introduce yourself in a formal situation. तो formal सिचुएशन में आप थोड़े से formal होते हैं, आप उसी तरह मतलब ग्रीट कर सकते हैं लोगों को। अगर लेट सपोज मॉर्निंग है तो आप कहेंगे गुड मॉर्निंग। इसी तरह अगर दोपहर है तो आप कहते हैं गुड आफ्टरनून। बारह बजे के बाद आप कहेंगे गुड आफ्टरनून। इसी तरह चार बजे के बाद अगर आप किसी पार्टी में गए हैं, इवनिंग पार्टी में हैं, तो आप किसी को formal वे में किस तरह इंट्रोड्यूस अपने आप को करेंगे। सबसे पहले आपने उसको ग्रीट करना है, गुड इवनिंग। ठीक है जी। सुबह, दोपहर, शाम, तो good morning, good afternoon, good evening. अब क्योंकि हम एक formal सिचुएशन में हैं तो you have to be formal. आपको अपने आपको फॉर्मली इंट्रोड्यूस करना है, तो आप क्या कहेंगे? Allow me to introduce myself. मुझे इजाज़त दें कि मैं आप अपने आप को इंट्रोड्यूस कराऊं। अगर आप किसी कॉन्फ्रेंस में हैं, किसी बिजनेस मीटिंग में हैं, किसी इंटरव्यू के लिए गए हैं, तो आप कहेंगे good morning, good afternoon, good evening, और आगे आप कहेंगे allow me to introduce myself. मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस करूं। Allow me to introduce myself. और आगे आप फिर कहेंगे my name is this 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 this. इस तरह आप शुरू करेंगे। Good morning, allow me to introduce myself, my name is. Ji practice करें। Good morning, allow me to introduce myself, my name is. या अगर आप ये भी कह सकते हैं कि hello, I don't think we have met. आप किसी formal पार्टी में हैं और आपको कोई बॉस नज़र आता है या किसी क्लाइंट नज़र आते हैं, जो प्रोस्पेक्ट है आपका, सस्पेक्ट है, आप उसके पास जाएंगे और बहुत आराम से कहेंगे hello, I don't think we have met. I don't think, मैं नहीं सोचता, मैं नहीं समझता कि हम मिल चुके हैं। ठीक है जी। I don't, don't जो है वो एब्रीविएशन है do not का। I don't think we have met. और फिर आप आगे कहेंगे let me introduce myself उसी तरह। या तो आप कहते हैं allow me to introduce myself या let me मुझे करने दो let me introduce myself let me inter introduce myself और आगे आप कहेंगे जो भी आपका है my name is blah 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 तो जो फॉर्मल सिचुएशन है, उसमें हमने देखा कि आप किस तरह अपने आप को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। आप कह सकते हैं good morning good afternoon good evening allow me to introduce myself my name is या फिर आप इस तरह भी अपने आप को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। Hello I don't think we have met let me introduce myself my name is तो आपने ये नोट किया होगा कि जो फॉर्मल सिचुएशन है, उसमें हम लंबे सेंटेंसेस यूज़ करते हैं और थोड़े रिस्पेक्टफुल होते हैं। और जो इनफॉर्मल सिचुएशन होती है, उसमें आप छोटे सेंटेंसेस आसान के तौर पे बोलते हैं। हाय I am Malik आप अपने पीयर से मिल रहे हैं जो आपके साथ हैं तो आप इस तरह बोलते हैं hello my name is play ground में आप मिलते हैं किसी से, लेकिन आप जब मीटिंग्स में मिलते हैं good morning good afternoon good evening और सेंटेंस के स्ट्रक्चर को याद रखें, फिर आप कहेंगे allow me to introduce myself और I don't think we have met let me introduce myself my name is तो फॉर्मल सिचुएशन में हमेशा आप याद रखें कि जुमले लंबे होंगे और इनफॉर्मल सिचुएशन में जुमले जो होते हैं वो छोटे होते हैं। ये तो हो गया हम हम अपने आप को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं किसी के को। और कई दफ़ा ये भी होता है कि आपका दोस्त आपके साथ है प्लेग्राउंड में गया क्रिकेट खेलने आपके साथ गए तो आपने अब उसको इंट्रोड्यूस करना है इनफॉर्मल सिचुएशन में और किस तरह हम उसको इंट्रोड्यूस कर सकते हैं फॉर्मल सिचुएशन में। तो अब हम बात करेंगे how to introduce someone else किसी और को इंट्रोड्यूस कराना हो इनफॉर्मल सिचुएशन में तो हम क्या करेंगे? तो वही बात कि इनफॉर्मल सिचुएशन में आप छोटे सेंटेंसेस यूज़ करेंगे फ्रेंडली सेंटेंसेस यूज़ करेंगे। आप जस्ट कह सकते हैं this is This is my friend blah blah blah. लेकिन जब हमने इसी फ्रेंड को formal सिचुएशन में इंट्रोड्यूस करना है तो हम बड़े जुमले यूज़ करेंगे और स्ट्रक्चर्ड जुमले यूज़ करेंगे। आप कह सकते हैं I would like you to meet my colleague और my friend A B C. तो आप इस तरह किसी और को इंट्रोड्यूस करेंगे formal सिचुएशन में कि I would like you to meet my colleague. Colleague जो होता है बेसिकली वो लोग जो आपके साथ काम करते हैं उनको कोलीग्स कहते हैं, A B C D. I would like you, मैं पसंद करूँगा, टू मीट कि आप, लाइक you मैं पसंद करूँगा कि आप मिलें, टू मीट माय कोलीग, मेरी कोलीग से, ए बी सी। या आप इस तरह भी वही वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं कि let me let me introduce my colleague और allow me to introduce my colleague A B C. तो आप इस तरह भी कह सकते हैं कि allow me to introduce my friend and जो भी उसका नाम है। या आप इस तरह भी बहुत ज़्यादा formal होना चाहते हैं तो आप कहेंगे may I introduce my colleague A B C, कि मुझे इजाज़त दें क्या मैं इंट्रोड्यूस कर सकता हूँ अपने कोलीग को ए बी सी को। तो आप ये भी कह सकते हैं may I introduce my colleague और आगे उसका नाम। तो formal सिचुएशन में आप वही स्ट्रक्चर्ड सेंटेंसेस यूज़ करेंगे, बड़े सेंटेंसेस यूज़ करेंगे और informal सेंटेंसेस सिचुएशन में आप जस्ट कहेंगे this is my friend A B C. लेकिन formal सिचुएशन में I would like you to meet my colleague A B C, allow me to introduce my colleague, let me introduce my colleague A B C, may I introduce my colleague A B C. और इस तरह आप अपने किसी और को इंट्रोड्यूस करते हैं। अच्छा जी, ये तो हो गया हमारा Introduction. Introduction के बाद आप क्या कहते हैं, let's discuss that.
जी तो आफ्टर द Introduction अगर किसी ने आपको इंट्रोड्यूस अपने आप को किया है कि hi I am A B C तो उसके जवाब में आप उसको क्या कहेंगे? या वो आपको क्या कहेगा? अगर आपने किसी को अपने आप को इंट्रोड्यूस किया है तो मोस्ट प्रोबेबली informal सिचुएशन में वो आपको किस तरह जवाब देगा? तो वो ये कह सकता है हाय आई फैक्टनर मेरा मेरा नाम। और आगे वो ये कह सकता है कि nice to meet you I am happy to meet you तो hi ifactner nice to meet you आपसे मिलके खुशी हुई। ना आपसे मिलके अच्छा लगा। हाय आई फैक्टनर आपसे मिलके अच्छा लगा। तो उसके जवाब में आप क्या कहेंगे? आप ये कह सकते हैं, आपसे भी मिलके अच्छा लगा। तो ये सिंपल आप कहेंगे nice to meet you too nice to meet you too या फिर informal सिचुएशन में Introduction में आप ये भी कह सकते हैं I am happy to meet you और वो ये कहेगा happy to meet you too या आप ये भी कह सकते हैं it's lovely to meet you और वो कहेगा प्लेजर is all mine या lovely to meet you too तो इस तरह आप डिफरेंट वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं informal सिचुएशन में कि it's I am happy to meet you it's lovely to meet you और या फिर नाइस टू मीट यू और अब हम बात करेंगे कि informal सिचुएशन में Introduction के बाद आप क्या कहते हैं। तो फॉर्मल सिचुएशन में हम जब हमें कोई इंट्रोड्यूस अपने आप को करे तो हम उसका जवाब किस तरह देंगे? लेट सपोज़ एक बंदा आता है और कहते हैं good morning I don't think we have met let me introduce myself my name is ifactner तो आप अब उसका जवाब किस तरह देंगे? It's a pleasure to meet you ifactner और मिस्टर आई फैक्टनर तो कोई आपको इंट्रोड्यूस किसी ने अपने आप को किया तो अब वो आगे से आपको मोस्ट प्रोबेबली कहेगा it's a pleasure to meet you अगर तो वो मर्द है तो आप उसको मिस्टर कह देंगे, मिस्टर एबीसी औरत है तो मिस एबीसी और इसका जवाब क्या होगा?
आप इसको फिर क्या कहेंगे आगे से? I am very pleased to meet you too. और वो कहे it's a pleasure to meet you, आप ये भी कह सकते हैं it's a pleasure to meet you too, या फिर I am very please pleased to meet you too. I am very pleased to meet you too. आपसे मिलके खुशी हुई, मुझे भी आपसे मिलके बहुत खुशी हुई। तो ये formal सिचुएशन में होता है। ये आमतौर पे एक बहुत इंपॉर्टेंट फ्रेज यूज़ की जाती है formal सिचुएशन में, जब आप कोई आपको इंट्रोड्यूस करे कि how do you do. तो बेसिकली वो आपसे ये नहीं पूछा कि how are you और what what do you do, इसका बस मतलब यही है कि it's a pleasure to meet you mister A B C. और इसका जवाब में आप क्या कहेंगे? How do you do, simple. अगर तो किसी ने आपको ज़्यादा लिफ्ट नहीं करनी तो वो आपको यही कहेगा कि how do you do, आप भी कहें कि how do you do. और या फिर वो ये कह सकता है कि it's a pleasure to meet you mister A B C, फिर आप शुरू करें I am very pleased to meet you too. तो formal सिचुएशन में इस तरह बेसिकली आप अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हैं और Introduction के बाद कुछ कहते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि आप कि अगर किसी को जानते हैं तो आप फिर उसको ग्रीट किस तरह करते हैं। ग्रीटिंग कि आपका कोई दोस्त मिल गया आते जाते, मार्केट में मिल गया, स्कूल में मिल गया, क्लास में मिल गया, ऑफिस में मिल गया, तो आप उसको ग्रीट किस तरह करेंगे। और ये ही चीज़ के informal सिचुएशन में आप किस तरह ग्रीटिंग करते हैं लोगों को, दोस्तों को, और formal सिचुएशन में आप लोगों को किस तरह ग्रीट करते हैं। तो informal सिचुएशन में किसी को ग्रीट करना आसान है, छोटे सेंटेंसेस यूज़ करते हैं और हम मतलब informal होते हैं, फ्रेंडली होते हैं। Hi ifactner, factner, how are you, simple. Hi ifactner, कैसे हो आप, कैसे हो तुम। और इसका बेसिकली जवाब जो होता है वो बहुत सिंपल होता है, फाइन थैंक्स। थैंक्स जो है वो आप ये समझ लें कि informal वर्ड है और थैंक यू जो है वो formal वर्ड है, तो इसलिए informal सिचुएशन में हम फाइन थैंक्स और उसे पूछेंगे एंड हाउ आर यू, या फिर सिंपल आप क्योंकि informal सिचुएशन में हैं तो आप पूछेंगे एंड यू, Hi ifactner, how are you? Fine thanks, and you? या फिर इस तरह भी बेसिकली आप कह सकते हैं hello ifactner, how are you doing. तो बेसिकली ये जो हैं ये सवालात हैं और इनका आपको जवाब देना होता है। How are you, it's not an expression like how do you do जो हमने formal सिचुएशन में डिस्कस किए है। ये एक्चुअली सवाल हैं और इसमें आप बताते हैं फाइन थैंक्स, नॉट गुड, ना I am fine, जो भी आपका जवाब बनता है। हेलो ifactner, और आप ये पूछ सकते हैं हाउ आर यू डूइंग। तो इसका भी मतलब है हाउ आर यू, ठीक है जी। अगर आपसे पूछे हाउ आर यू डूइंग तो वो ये नहीं पूछा कि आप करते क्या हैं, आप कैसा जा रहा है, क्या कैसा जा रहा है। आप कह सकते हैं nice, great, good, thanks. Thanks आप ज़रूर बोलें, ठीक है। तो अगर किसी ने आपसे पूछा कि हाउ आर यू डूइंग तो आपका जवाब क्या होगा? ग्रेट, थैंक्स। और आगे आप पूछ सकते हैं हाउ आर यू और how are you doing, and या इसका असल में आप पूछते हैं हाउ अबाउट यू, तुम अपने बारे में बताओ फिर, ठीक है जी। यानी कि आपसे पूछा गया hello ifactner, how are you doing, आप कहेंगे great thanks, how about you. तो आगे जवाब होगा या I am doing great, thank you, thanks. तो इन, इसी तरह अब formal सिचुएशन में जो है आप स्ट्रक्चर्ड जुमले यूज़ करते हैं और बड़े जुमले यूज़ करते हैं। तो formal सिचुएशन में अगर आप लेट सपोज अपने बॉस से मिलते हैं, अपने टीचर से मिलते हैं, तो आप उनको प्रिंसिपल से मिलते हैं तो आपको याद होगा कि स्कूल में आप कहते हैं गुड मॉर्निंग मैडम। तो इसी तरह formal सिचुएशन में किसी से भी आप मिलते हैं, सुबह मिलते हैं तो गुड मॉर्निंग, दोपहर के बाद गुड आफ्टरनून, शाम के बाद गुड इवनिंग। तो आप कहेंगे formal सिचुएशन में good morning mister ifactner, how are you today. सुबह सुबह आपके आपको अपना बॉस नजर आया तो आप कहेंगे good morning sir, how are you today. अगर आपने देखा हो कि आप किसी बड़े होटल में जाते हैं तो वो आपको इसी तरह ग्रीट करते हैं रिसेप्शन पे, good morning sir, how are you today. तो उसका बेसिकली आप जवाब क्या देंगे? I am very well, thank you. और रूड ना बने, आप उससे पूछें एंड हाउ आर यू या फिर एंड यू, तो आपका इसका जवाब क्या होगा? I am fine.
Thank you. क्योंकि अब आप formal सिचुएशन में हैं तो आप thanks नहीं बोलेंगे, आप बोलेंगे thank you. And how are you and you. ठीक है जी। वैसे तो अगर आप ये देखें तो ये सही सेंटेंस नहीं है, लेकिन आमतौर पर हम formal सिचुएशंस में इसी तरह बोलते हैं I am very well thank you, I am fine thank you and you. तो आप ये भी पूछ सकते हैं I am fine thank you, how are you. ठीक है जी। या फिर आप formal सिचुएशन में इस तरह भी कह सकते हैं कि आप चाय पीने जाते हैं, कॉफ़ी ब्रेक हुई है और आपको अपना कोई कोलीग नज़र आता है, कोई बॉस नज़र आता है, या मीटिंग में आप नेक्स्ट डे कॉन्फ्रेंस में आपको वही बंदा मिलता है, तो आप उसको किस तरह ग्रीट करेंगे formal सिचुएशन में? Hello mister ifactner, it's nice to see you again, it's nice to see you again. और इसका बेसिकली जवाब क्या देगा वो बंदा, या अगर आपको ये कोई कहे तो उसका जवाब कहेंगे and you too, it's nice to see you again, या फिर आप सिंपल कहते थे हैं एंड you. इसका मतलब है आप पूछें, ये कह रहे हैं कि it's nice to see you again, उसको भी यही कह रहे हैं कि मुझे भी आपको देख के बहुत खुशी हुई। तो ये देखें कि पहली सिचुएशन में हम बेसिकली यहाँ पे जब वो पूछता है एंड you, तो ये वो सवाल पूछ रहा है कि I am fine thank you and you and how are you. लेकिन दूसरी सिचुएशन में जब उसने आपने आपको किसने कहा hello mister ifactner, it's nice to see you again, आप उसको कहते हैं it's nice to see you again too, या सिंपली आप कहते हैं एंड you. इसमें सवाल नहीं पूछे, आप कह रहे हैं मुझे भी तुमसे मिलके खुशी हुई। तो दोस्तों ये बेसिकली Greetings थी और बीच में आप कुछ बातें करेंगे उनके साथ, और उसके बाद जब आप जाने लगें तो गुड बायज किस तरह कहते हैं informal सिचुएशन में और formal सिचुएशन में। informal सिचुएशन में गुड बायज हम किस तरह कहते हैं और फिर हम डिस्कस करते हैं कि formal सिचुएशंस में हम किसी को Goodbye किस तरह बोलेंगे। तो सबसे पहले informal सिचुएशन, आप कह सकते हैं I will be off now, speak to you later. I will be off now. Signing off जिस तरह होता है इसी तरह आप कह रहे हैं कि अब मैं जाता हूँ, तुमसे बाद में बात करूँगा। ठीक है जी, I will be off now, speak to you later. तो इसका पॉसिबल रिस्पॉन्स क्या हो सकता है अगर कोई आपको ये कहे, आप कहेंगे sure, take care, bye bye.
Sure, take care. या फिर ए, कोई इस तरह भी आप कह सकते हैं, अगर आप informal अपने दोस्त से मिल रहे हैं और आप जा रहे हैं कि I must go now, catch you later. I must go, catch you later. मुझे अब जाना चाहिए। कैच यू लेटर मतलब तुम्हें मैं दोबारा पकड़ूँगा, तुमने पकड़ के बात करूँगा। ठीक है जी, ये informal सिचुएशन है, इसलिए आप स्लैंग वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं। Catch you later, speak to you later. तो इसका पॉसिबल रिस्पॉन्स क्या हो सकता है जी? Okay, see you later, take care, bye bye, या बाय, ओके बाय, या okay see you later, okay take care. कुछ भी आप कह सकते हैं informal सिचुएशन में। formal सिचुएशन में Goodbye कहना जो है उसी तरह है जिस तरह आप इंट्रोड्यूस करते हुए या ग्रीट करते हुए लोगों को स्ट्रक्चर्ड और बड़े सेंटेंसेस यूज़ करते हैं। तो formal सिचुएशन में हम बेसिकली Goodbye किस तरह बोलते हैं? I must be on my way, it's it was nice seeing you again, या फिर goodbye, it has been a pleasure meeting you. ठीक है जी, आपने फॉर्मली इंटरव्यू से उठे हैं और सब चीज़ें ख़त्म हो गई और आप आप उठ के जाने लगे हैं, तो आप क्या कहेंगे? Goodbye sir, it has been a pleasure meeting you, या goodbye team, it has been a pleasure meeting you all. ठीक है जी, तो आप इस तरह बोलेंगे Goodbye, it it's been, basically इस, इसको हम पढ़ते इस तरह हैं, लेकिन ये होता है इट हैज़ बीन, यानी कि अब काम ख़त्म हो चुका है, इसलिए it has been a pleasure meeting you. और इसका पॉसिबल रिस्पॉन्स क्या होगा? Likewise, I look forward to seeing you again soon. ठीक है जी, या फिर आप कहेंगे the pleasure is all mine, take care, bye. इसका रिस्पॉन्स क्या है? The pleasure is mine. तो दोस्तों, इस तरह आप formal और informal सिचुएशन में अपने आप को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं English में, या फिर ग्रीट कर सकते हैं। इंट्रोड्यूस का मतलब है जब आप पहली दफ़ा किसी से मिलें, और ग्रीटिंग का मतलब है जब आप किसी को जानते हो और उससे मिल रहे हों और आप उसको Goodbye कह सकते हैं। तो हमने इस लेसन में ये डिस्कस किया कि informal और formal सिचुएशन में हम किसी के साथ किस तरह conversation कर सकते हैं। और ये जो ट्यूटोरियल था ये आप ifactner dot com पे भी देख सकते हैं। और इस ट्यूटोरियल के बारे में मज़ीद मालूमात के लिए और excercises के लिए ifactner dot com पे विज़िट कीजिए। मिलते हैं ब्रेक के बाद नेक्स्ट लेसन में। Until then take care, bye bye.